नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ धान बोनस राशि के भुगतान के मामले में मुख्यमंत्री द्वारा कड़ा निर्देश जारी किया गया है। किसान भाइयों, अगर आप भी धान की बोनस को लेकर काफ़ी परेशान हैं तो आज हम आपको छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए निर्देश के बारे में बताने वाले हैं। देखिए क्या निर्देश दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि किसान भाइयों की बैंक खाते में राशि निकालने में किसी तरह की दिक्कत ना हो, यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए एवं दिशा निर्देश को पालन करते हुए सभी किसान भाइयों को सुविधापूर्वक उनका भुगतान सुनिश्चित करना होगा। बोनस राशि के भुगतान में हीला हवाला करने वाले बैंकर्स के विरुद्ध होगी कार्रवाई। किसानों से कमीशन मांगने वाले करगी रोड का सहकारी बैंक प्रबंधक निलंबित, बिलासपुर कलेक्टर ने की कार्रवाई। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि शाखा करगी रोड के खाता धारक श्री दादूराम पिता विपत सिंह ग्राम नगपुरा जिला बिलासपुर से बोनस की राशि वर्ष 2014-15 एवं 15-16 की राशि आहरण में कमीशन लिए जाने एवं श्री दयाराम साहू तथा श्री दीप कुमार पांडे से अभद्र व्यवहार किए जाने की शिकायत के संबंध में जो प्रभा हरीश कुमार वर्मा पर्यवेक्षक प्रभारी शाखा प्रबंधक शाखा करगी रोड को बैंक कर्मचारी सेवा नियम के अनुसार तत्काल प्रभाव से निलंबित किया जाता है। श्री हरीश कुमार वर्मा अपना समस्त प्रभार श्री शरद कुमार कौशिक सहायक लेखापाल को सौंपे। निलंबन अवधि में नियमानुसार जीवन निर्वाह भत्ता की पात्रता होगी और श्री हरीश कुमार वर्मा का मुख्यालय शाखा सरकंडा नियत किया जाता है। तो इस प्रकार जो है इसको निलंबित कर दिया गया है। तो अब किसी भी प्रकार की कुछ जो है आनाकानी नहीं होगी, क्योंकि साफ निर्देश मुख्यमंत्री साय जी द्वारा जारी कर दिया गया है। यदि किसी भी प्रकार की आनाकानी करती है तो उनके ऊपर जो है अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि किसानों को अपने बैंक खाते से राशि निकालने में किसी भी तरह की दिक्कत न हो, यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए। मुख्यमंत्री के निर्देश के परिपालन में कलेक्टरों द्वारा जिले में इस व्यवस्था पर निगरानी सुनिश्चित कराने के लिए हीला हवाला करने वाले बैंकर्स के विरुद्ध कार्रवाई शुरू कर दी गई है।